अवान ए बिटवा उठ जाओ इस्कूल नहीं जाना है क्या अच्छा बज़ गए हैं उठ रहे हैं मम्मे ए अभी उठा नहीं रुख जाओ अभी फानी लेकर आती हूँ इस्कूल नहीं जाना है क्या भी तक सो रहे हो गाड़ी तो आ रही होगी मम्मे ए मम्मे पेड़ बहुत तेज धर्द कर रहा है मतलब कि तुम आज स्कूल नहीं जाओगे अरे हम तो पहले ही कह रहे थे इसका नाम इंगलिस मीडियम में मत लिखाओ मैं जानती हूँ यह रोज ऐसा ही नाव टंकी करेगा लेकिन मेरी बास सुनता कौन है इस घर में मैं बहुत तेज लैटरिंग लगी है आ गए लैटरिंग से अब जल्दी से नहा के तयार हो जाओँ मैं फिर से लैटरिंग लग गाए लिया अरे जब तबियत खराब है तो ना जाए इसकूल एक दिन गेना जाने से कुछ हो नहीं जाएगा तबियत खराब है फुल नो टंकी कर रहा लांडा मैं तो कह रही हूँ इसका नाम कटवा के छंगू वाले में लिखवा दू अब तब जाए स्कूल जाए या ना जाए चाहे मूड पिरवाए चाहे पेट पिरवाए चाहे चक्काड आए इसको कोई फरक नहीं पड़ेगा नहीं कर रहा हूँ मम्मी समझो टंकी बंद करो पहले चलो तुम तयार हो उसके बाद तुम्हारा मूड पेट जो भी पिरवाएगा तुम्हा देखती हूँ चलो पहले तयार हो तयार हो गये महराज हाँ तयार हो गया फिनावर पोटल हलवा बनाया है टिफिन में हलवा वो लोगाडी भी आ गयी मम्मी बहुत तेज बेट दर्द गर्राई चक्कड भी आ रही है अरे नव टंकी बाज तुझे तो वाइंस बनाना चाहिए एक्तिंग में तुझे हाथ अजमाना चाहिए नव टंकी बाज देखा स्कूल जाने ना जाने के लिए लेकिन तुस्से बड़ा नव टंकी बाज आस तंग मैंने नहीं देखा साथ साल के उम्र में येस सचेज देखा ना कैसे नो टंकी की स्कूल जा रहेंगे ये स्कूल नहीं चाहते पड़ो हुआ हेलो दोस्तों आज आप सभी सुच रहे होंगे प्रवीन भाई लास्ट में कैसे तो दोस्तों एक बहुत अच्छी प्रयाग राज जो लोगडाउन का पालन कर रहे हैं और दोस्तों यह बहुत अच्छी खबर है यह बहुत अच्छी बात है कि हमारा जो प्रयाग राज है वो ग्रीन जोन में है तो दोस्तो ऐसे ही लॉकडाउन का पालन करते रहे हम क्रोना से जंग जरूर जीतेंगे क्रोना हारेगा इंडिया जीतेगा एक कमिंटमेंट खुछ से कीजिए सुरच्छित रहो घर पे रहो सुरच्छित रहो